गुड मॉर्निंग बाबू, class-8, ध्यान दो। इसमें नेक्स्ट हम लोग को आज करना था चार्टर्ड अधिनियम के बाद में अदर एडमिनिस्ट्रेटिव एजेंसी, और कौन सी ऐसी एजेंसी, ऐसे, ऐसे एजेंसीज थी जो ईस्ट इंडिया कंपनी और ब्रिटिशों को शासन सत्ता को संभालने में, है ना, मदद करती थी। तो इसमें तुम देख सकते हो कि other administrative agency through which the government exercise power were to the civil services and the army, the police and the judicial system. इसमें कह रहा है कि तुम्हारा कि ऐसे और भी बहुत सारी प्रशासनिक जो एजेंसियां थीं जो, अ, शासन सत्ता को संचालन करने में अंग्रेज़ों को मदद किया करती थी। तो उसमें पहला है सिविल सर्विसेज, है ना, नेक्स्ट है दूसरा आर्मी, तीसरा पुलिस और चौथा हमारा था, अ, जुडिशल सिस्टम। ठीक है, अ, ये सब जो भी, अ, एडमिनिस्ट्रेटिव जो हमारा, उम, इम्प्रूवमेंट हमारे इंडिया में दिखता है, ये सब ब्रिटिशों का, अ, दिया हुआ। तो as usually you can see, all the official through whom the central administration was, है ना, carried out constitution the civil services. ये प्रशासनिक सुविधा थी हमारी, जो सिविल सर्वेंट थे हमारे, वो इस प्रकार के कार्यों को हमारा किया करते थे। सिविल एडमिनिस्ट्रेशन में जो सिविल सर्विसेज उसको मैं डील कर रहा हूँ। सो ये श्रेय जाता है तुम्हारा लॉर्ड कॉर्नवालिस को, है ना। Lord Cornwallis became the governor general in 1793, 1793 में जब लॉर्ड कॉर्नवालिस जो था हमारा, अ, गवर्नर जनरल बना, was the real founder of the civil service, है ना। अ, ये सिविल सेवा की शुरुआत करने वाला हमारा था, अ, ये गवर्नर जनरल हमारा Lord Cornwallis. It to create the care to improve the standard of the civil service and increase the salary of the officials. उसने आते ही सबसे पहले जो सिविल सर्वेंट थे उसके, अ, सैलरी को इम्प्रूव किया। And but at the same time, uh, introduce many rules to check corruption. These were known as a Cornwallis code. इसने, अ, अ, बहुत बड़े स्तर पर, है ना, अ, करप्शंस को कम करने के लिए, अ, एक हमारा कोड ऑफ कंडक्ट लेकर के आया, अ, और एक बहुत ही ज़्यादा एम्बिशियस और, अ, ट्रांसपेरेंट आइडिया वाला हमारा ये एडमिनिस्ट्रेटर हुआ करता था, अ, कॉर्नवालिस। तो इस कोड को कॉर्नवालिस कोड के नाम से हमारा जाना गया। In course of the time the civil services in India became an important part of the British administration in India.
इसके समय काल में जो सिविल सर्वेंट का जो क्रेज़ था हमारा, वो एक ट्रेंड बन चुका था भारत में, है ना। So the prestige and the attractive salary of the service attract well educated young man from the influential family of England. Gradually these officials had to be specially trained for the Indian affairs, है ना। ये ब्रिटिश में जो संभ्रांत परिवार था हमारा, उस परिवार से जो वेल एजुकेटेड यंग मैन, जो युवा पर्सन था, वो इसको प्रीफर करते थे लोग। और ख़ास करके इनकी जो स्पेशल ट्रेनिंग दी जाती थी सिविल सर्वेंट को, ये भारत के संदर्भ में, है ना, इनको दिया जाता ताकि वो मतलब भारत के अफेयर्स को समझ सके। And for the smooth functioning of the administrative work they had to learn Indian language and had to acquire with the history, culture, social and geographical condition of the India. इसकी जो ट्रेनिंग प्रॉपर हमारी होती थी उसमें भाषा सिखाई जाती थी, भारत का कल्चर सिखाया जाता था, ताकि ये स्मूथ एडमिनिस्ट्रेशन हमारा एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क कर सके। चूँकि ब्रिटिशों के साथ एक बड़ी समस्या थी हमारी, तो भारत में आए थे तो ना यहाँ के भाषा से परिचित थे, ना यहाँ के रिचुअल से परिचित थे, ना ही यहाँ के कल्चर से उनका कोई संबंध था, जियोग्राफी की भी नॉलेज काफ़ी कम थी। तो जो ऐसे सिविल सर्वेंट हमारे अपॉइंटेड किए जाते थे, जिनकी नियुक्ति हमारी की जाती थी, तो उनको भारत के संदर्भ में तमाम प्रकार की ऐसी जानकारियाँ दी जाती थी जिससे वो स्मूथ एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क कर सकें, है ना। भाषा की बाध्यता ना हो, कल्चर की समझ अच्छी होनी चाहिए, जियोग्राफिकल कंडीशंस का भी अता पता हमारा होना चाहिए। इसके लिए सबसे पहले the Fort William College was set up in the Calcutta in 1801। ये लॉर्ड वेलेजली के टाइम में हमारा 1801 में फोर्ट विलियम कॉलेज का एस्टेब्लिशमेंट किया गया था, जहाँ पर ऐसे यंग सिविल सर्वेंट जो थे ना हमारे, उसकी ट्रेनिंग और टीचिंग की जाती थी। उनको ऐसा बताया और समझाया जाता था कि किस प्रकार के प्रशासनिक वर्क हमारे करने हैं, कैसे प्रोफिशिएंट और एफिशिएंट वर्क किया जा सकता है एडमिनिस्ट्रेशन में, ठीक है। So the Fort William College for the same purpose the East India College was set up later in Haileybury in England, and after 1853 the recruitment of these officials was made through competitive examinations. और ये अठारह सौ तिरपन में डलहौजी के टाइम में आ, इसका अपॉइंटमेंट जो था कॉम्पिटिटिव एग्जामिनेशंस के माध्यम से हमारा आ, <coughs> किया जाने लगा। नेक्स्ट दे रहा कि since the time of the Cornwallis all the high post at the district level were manned by the civil servant, and the most important among them were collectors were collect revenue for the company, magistrate who maintain law and order in the district, and judges who were in uh, charges of the judicial service.
और इसके समय काल में ऐसे हमारे अधिकारियों की नियुक्ति, हमारी सिविल सर्वेंट की नियुक्ति होने लगी, जिसमें जो आज भी तुम देखोगे वही संदर्भ हमारा चला आ रहा है। जो एडमिनिस्ट्रेटिव वर्क देखते हैं उसको डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट हमारा कहा जाता है, जो लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करते हैं जिसको डीएम कहते हैं। वही सिविल सर्वेंट हमारा अगर कलेक्टर्स की भूमिका होता है, जब रेवेन्यू कलेक्ट किया करने की स्थिति में तो उसको कलेक्टर कहते हैं हम लोग। और उस स्तर के अधिकारी जो जुडिशल वर्क को देखते हैं उसको जुडिशल मजिस्ट्रेट हमारा कहा जाता है, और ऐसे ही लोगों को एग्जीक्यूटिव मजिस्ट्रेट भी हमारा कहा जाता है। तो ब्रिटिश के द्वारा जो व्यवस्था बहाल की गई थी उसी का हमारा वर्तमान में भी इम्प्लीमेंटेशन तुम देख सकते हो। नेक्स्ट है कॉलोनियल आर्मी। तुम्हें पता होना चाहिए कि जब ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी भारत में स्टेबल हमारी हुई थी तो उसकी सबसे बड़ी ताकत थी हमारी आर्मी। आर्मी की एक प्रॉपर और अच्छी ट्रेनिंग दी जाती थी ताकि कोई भी अगर ऐसा विरोध प्रदर्शन तमाम प्रकार के ऐसी गतिविधियों में शरीक होता है तो उसकी आवाज़ को दबाया जा सके और अधिकार क्षेत्र में उस पर्टिकुलर राजा के क्षेत्र को शामिल किया जा सके। और उसकी आर्मी और पुलिस जो थी ना बहुत ज़्यादा बर्बरता करती थी भारतीय लोगों के साथ में। So army was another important pillar of the British है ना रेजिम इन इंडिया। स्पष्ट करा कि सबसे इंपॉर्टेंट पिलर के तौर पर था हमारा। It was mainly organise to push the colonial interest of the England and it played three important role in the expansion of the British Empire. उसका काम था अंग्रेज़ों के साम्राज्य को विस्तार करने में मदद करना और जितनी भी इसके कॉलोनीज थी है ना, उस कॉलोनी को सुरक्षित रखना और उसके इम्पीरियलिज्म यानी कि साम्राज्यवाद की नीति को बढ़ाने में मदद करना। <coughs> जिसमें कह रहा है कि by 1857 the East India Company firmly established at the its political power by conquering a vast territory in India, है ना, एक विशाल साम्राज्य को स्थापित करने में अठारह सौ सत्तावन तक इसका एक बड़ा रोल रहा। And to achieve this they needed a well discipline trained army. इसके प्राप्त करने के लिए एक वेल डिसिप्लिन और वेल ट्रेंड आर्मी की रिक्वायरमेंट थी हमारी। So the British army consisted of the Indian soldiers called sepoys. ये जो भारतीय जो सोल्जर्स उसमें बहाल होते थे इसको स्पाइस वही सिपाही के दर्जा हमारा मिलता था। And all high postage were reserve for the British and British. उसमें होता था कि छोटे पद जो थे ना, सिपाही वगैरह का जो पद हमारा होता था, ये भारतीय लोगों को बाहर ही दिए जाते थे और जितने भी बड़े पद थे हमारे आर्मी वगैरह में, ये सब ब्रिटिशों के लिए हमारा सुरक्षित रखा जाता था। So sepoys could rise only the rank of the subedar. और जो सिपाही के तौर पर बहाल होते थे वो सूबेदार से ज़्यादा आगा नहीं बढ़ सकते थे, सूबेदार के पद तक ही उनका सीमित था। ये एक पॉलिसी थी कि मतलब आर्मी वगैरह में जो फ्रंट बैरियर है ना, उनको ज़्यादा से ज़्यादा भारतीय लोगों को रखा जाए ताकि यदि नुकसान भी होता है तो मतलब ब्रिटिशों का नुकसान ना हो, भारतीयों का नुकसान हो। क्योंकि कोई भी टीम अगर लीड कर रही होती है, पुलिस का हो या आर्मी की हो, तो स्वाभाविक है कि फ्रंट पर तो सिपाही ही होंगे, फिर उसके निचले अधिकारी होंगे, फिर उसके निचले मेन कैप्टन या बहुत बड़ा अधिकारी तो पीछे रहता है हमारा एक तरीके का देखा जाए तो। तो ये कहीं ना कहीं आ, आ, ऐसी पॉलिसी थी उसकी कि ज़्यादा से ज़्यादा अगर जन क्षति होती है युद्ध वगैरह में तो भारतीय लोग मारे जाएं। ये एक गंदी पॉलिसी थी हमारे ब्रिटिश लोग की। So as the company paid them well and uh, they were uh, loyal to the uh, British uh, in the beginning, and later they became disconnected for the various reasons and uh, rose in the revolt of 1857, जिसका बहुत बड़ा स्तर पर विरोध हमारा था जो अठारह सौ सत्तावन में मंगल पांडे की कहानी तुम लोगों ने सुना होगा, उसकी पूरी डिटेल्स कहानी हम लोग अठारह सौ सत्तावन एक जगह इकट्ठे पढ़ेंगे, एक चैप्टर भी उस पर, उस पर हमारा है। नेक्स्ट है पुलिसिंग, जो लॉ एंड एडमिनिस्ट्रेशन को मेंटेन करने में हमारी मदद करती है। देश की आंतरिक सुरक्षा में एक बहुत बड़ा रोल इसका होता है हमारा। हमारे भी देश में देखोगे आर्मी का गठन है, फिर पुलिस है, मिनिस्ट्री ऑफ होम अफेयर्स की जो पुलिस हमारी होती है, पैरामिलिट्री जिसको हम लोग कहते हैं, ये सब देश के अंदर में जो इंटरनली जो सिक्योरिटी प्रोवाइड करती है और शांति व्यवस्था को बनाए रखने में, लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने में मदद करती है। तो यहाँ अगेन पुलिसिंग की बात की जाए तो another important agency through which law and order was maintain was the police. कानून और व्यवस्था को बहाल करने के लिए जो अगली एजेंसी थी हमारी नेक्स्ट, उसको हम लोग पुलिस कहते हैं। So the police was the third important pillar of the British rule. इस तरीके से सिविल सर्वेंट के बाद में, आर्मी के बाद में ये तीसरा सबसे बड़ा और इम्पोर्टेंट पिलर था हमारा ब्रिटिश जो एडमिनिस्ट्रेटिव हमारा पोर्टफोलियो था। So earlier the police duties was assigned to the zamindars, and but soon they were uh, relieved of this duty and the separate police department was created by the Lord Cornwallis, and Lord Cornwallis for the first time organized a regular police and created the post of the superintendent of police. ये पहले होता था क्या ना कि पुलिस में भी जो लोग बहाल होते थे, सामंतों की सेना हमारी होती थी देश में, तो उसको ट्रेनिंग वगैरह नहीं दिया जाता था। जैसे तुम लोगों को देखोगे कि पहले की जो पूरी व्यवस्था होती थी उसमें पुलिस वुलिस की ट्रेनिंग जो दी जाती थी, तो उसमें जो भूमिपति और जो ऐसे फ्यूडल सिस्टम के तहत जनरेटेड जितने लोग होते हैं ना हमारे, तो उसकी कमांड करते थे और उसकी व्यवस्था, तो उसकी प्रॉपर ट्रेनिंग हमारी नहीं होती थी। तो एक कहीं ना कहीं पुलिसिंग में एक बहुत बड़ी लैकनेस देखने को मिलती थी। तो फर्स्ट टाइम लॉर्ड कॉर्नवालिस ने इस ऑर्गेनाइजेशन को स्टेबल करने का काम किया और पुलिसों के जो हमारे कप्तान होते हैं, कैप्टन ऑफ पुलिस जो हमारा, जिसको सेंटर सुपरिटेंडेंट ऑफ पुलिस कहा जाता है, हमारा एसपी, ये पद जो था हमारा लॉर्ड कॉर्नवालिस के द्वारा क्रिएट किया गया था। So he was in the charge of the district for a police functions. District were divided into a number of thanas.
जिला में जो पुलिस के प्रमुख होते हैं हम उसको जिला अधीक्षक कहते हैं, पुलिस अधीक्षक कहते हैं, जो आज भी वर्तमान में तुम एसपी के तौर पर देखोगे। तो जिला को ना बहुत सारे थाना में डिवाइड कर दिया गया, divided into a number of थानाज। थाना हमारे होते हैं जो छोटे छोटे ये पुलिस स्टेशन हमारा होता है, तो वहाँ के जो थानेदार होते हैं हमारे उसको दरोगा कहा जाता है। This there this thanas was placed under Indian officer and called as daroga. वहाँ पर छोटे अधिकारियों की नियुक्ति जो होती थी थाना स्तर पर, वो प्रायः हमारे भारत के लोग होते थे, जिसको दरोगा कहा जाता था। So as before Indian Kotwal and the chowkidar were responsible for the prevention of the crime by the checking robberies and the theft at the village level. इस तरीके से तुम देखोगे कि ये चौकीदारी जो और कोतवाली, कोतवाल्स का जो काम हमारा होता था, ये छोटे मोटे जो चोरी की घटनाएँ हमारी होती थी या थोड़ा बड़े स्तर पर जो रॉबरी, जो डकैती की घटनाएँ होती थी, इसकी प्रॉपर मॉनिटरिंग और उस पर जो भी फैसले लेने का अधिकार हमारा था, ये दरोगा स्तर के अधिकारियों का हमारा होता था और जो ग्रामीण स्तर पर ये कार्य हमारा करता था। तो तुमने देखा भी होगा डिफरेंट डिफरेंट सिटीज़ वगैरह में कोतवाली थाना होती है हमारी, है ना। तो कोतवाली थाना जो है कोतवाल से उसके जो प्रमुख हमारे होते थे, इंस्पेक्टर रेंज के अधिकारी होते हैं, जिसको कोतवाल कहा जाता था, उसी कोतवाल के नाम पे कोतवाली थाना हमारी बनी हुई है। चौकीदारों को तुम लोग देखे होगे गाँव में चौकी प्रमुख होता है जिसको चौकीदार कहा जाता है। पुलिस चौकी वगैरह में भी उसकी रहती है। गाँव में पहरा देना, गाँव के पूरे जो इस प्रकार के थेफ्ट एंड जो रॉबरी जो हमारा history होती है, लोगों को वो जानकारी सबके चौकीदार वगैरह के पास में रहती है। So in the village the watchman had to carry out his duty and the police succeeded in the uh, crumbling the anti-social elements like uh, thugs, thieves and the uh, dacoities, and it also helped to the supri- supri- surprising to and the growing national spirit. And only the English were considered fit for higher post of the responsibility. In fact, the police could never become popular among the Indian people because it was more and uh, source of the harassment rather than the help. लेकिन आ, पुलिस में जितने भी अधिकारियों की नियुक्ति या इस प्रकार के जो होता था, ये कभी भी जनता के विश्वास पर खरा हमारा नहीं उतर पाया, चूँकि इसका काम जो था ना मैक्सिमम लोगों को हरासमेंट करना था, है ना, रेदर देन हेल्प। हेल्प मदद करने के जगह पर वो कहीं ना कहीं तुम्हारा वहाँ के लोगों के साथ में मिसबिहेव करता था, उसको हरास करने का प्रयास हमारा किया करता था। आज भी तुम देखोगे कि जहाँ तहाँ मोबाइल की थाना की पुलिस लगी हुई होती है, गाड़ियाँ लगी होती है, लिखा होता है पटना पुलिस आपकी सेवा में, वो सब सेवा करता है। जाओगे कोई बात करे तो बदसलूकी करेगा, अभद्रता से बात करेगा। तो ये सब जो प्रवृत्ति हमारी होती है तो कहीं ना कहीं हरासमेंट करने जैसा हमारा है, है ना। नेक्स्ट है तुम्हारा अगला जो ऑर्गेनाइजेशन है उसको हम लोग जुडिशियल ऑर्गेनाइजेशन कहते हैं। So judicial system is an important part of any administration. किसी भी प्रशासनिक जो इकाई हमारी होती है, यूनिट होती है, उसमें सबसे बड़ा और इम्पोर्टेंट रोल हमारा होता है न्यायिक व्यवस्था का, जिसको हम लोग जुडिशियल सिस्टम कहते हैं, ठीक है। और ये जुडिशियल सिस्टम का भी एस्टेब्लिशमेंट जो था हमारा ब्रिटिशों के द्वारा किया गया था। और वर्तमान में जो हमारी federal structure of judicial system Bharat के अंदर में है, जहाँ पर तुम देखोगे डिस्ट्रिक्ट कोर्ट है, हाई कोर्ट है, इवन सुप्रीम कोर्ट है। तो ये जो layer of the judicial system create हुआ है हमारा, तो इसमें तुम अंग्रेज़ों के योगदान को हम नहीं भुला सकते हैं। चूँकि <coughs> एडमिनिस्ट्रेशन एंड तमाम प्रकार के स्किल्स का तो हमने उन्हीं से सीखा था। So the law and laws are made by the government, है ना। कानून जो थी, सरकार जो थी कानून बनाती थी, but it is also important to make provision to see that this all are not violated. आज भी वर्तमान संदर्भ में देखोगे कि जो लेजिस्लेटिव असेंबली, जो लेजिस्लेटिव बॉडी हमारी होती है, कानून व्यवस्था को बनाती है। एग्जीक्यूटिव बॉडी जो होती है हमारी, ये ऐसे जो लॉ एंड एडमिनिस्ट्रेशन हमारा जो बनता है उसका एग्जीक्यूट करने का काम करता है। और what is wrong and what is right, इसके डिसीजंस करने के लिए या इसके अच्छे तरीके से एनालिसिस करने के लिए कि ये सही ढंग से इम्प्लीमेंट हो रहा है या नहीं हो रहा है, इसके लिए हमारे पूरे देश में एक न्यायिक व्यवस्था हमारी काम करती है, तीन लेयर का हमारा है। तो इसमें वही कह रहा है कि कहीं आ, कानून का या जो अधिकारों का वायलेशन तो नहीं ना हो रहा है। And any body who violated the law must be tried in the courts of the law and guilty should be punished, है ना। यदि कोई भी ऐसा व्यक्ति है जो कानून का उल्लंघन करता है, जैसे कि संवैधानिक व्यवस्थाओं में से प्रावधान किए जाते हैं, नाम से ही स्पष्ट होता है संविधान एक ऐसी व्यवस्था है ना जो सभी के लिए समान रूप से काम करती हो, तो वहाँ पर यदि किसी भी के अधिकारों का वायलेशन होता है, यदि कि कोई मिसबिहेव करता है, कोई क्राइम एक्टिविटी में पार्टिसिपेट हमारा करता है या कोई गलत करता है, तो उसकी प्रॉपर मॉनिटरिंग करने का काम हमारा जो करता है वो जुडिशियल सिस्टम ऑफ इंडिया करता है। तो वो लोग अपने सुविधा के लिए लाए थे, लेकिन बाद में हमारे सोसाइटी में, हमारे कल्चर में रच बस गया और हमारे लिए भी उपयोगी हो गया। So court law and the guilty should be punished. अगर कोई दोषी पाया जाता है तो उसको पनिश करने का अधिकार हमारा है कोर्ट के पास में सुरक्षित होता था। So to meet this requirements law courts were set up in by British. इस तरीके से लॉ एंड ऑर्डर को मेंटेन करने के लिए, उसकी प्रॉपर मॉनिटरिंग करने के लिए डिफरेंट डिफरेंट जगहों पर बहुत सारे ऐसे हमारे कोर्ट्स का एस्टेब्लिशमेंट किया गया। So in the beginning and the administration of the justice was carried out the basis of the traditional law of the Indians, जिसमें the Shastras in case of the Hindus and Shariat in the case of the Muslim. And form the basis of the justice, Warren Hastings established the civil and a criminal court in each district, है ना।
उसमें देखोगे कि हमारे देश के अंदर में सबसे जो उस समय फैमिली और जो भी इस प्रकार के जो शरीयत कानून वगैरह जो, चूँकि हमारा देश जो था ना ये रेनेसांस जिसको हम लोग कहते हैं, जागरूकता के संदर्भ में काफ़ी पिछड़ा हुआ था। तो यहाँ पर धार्मिक और जो जातिगत हमारे मसले थे वही बहुत ज़्यादा हुआ करता था। तो उसमें ऐसे जो डिस्प्यूटेड मैटर हमारे ज़्यादा आते थे, जिसमें <coughs> जो हिंदुओं में शास्त्राज एंड शास्त्री होते थे, शास्त्र से चलता था, और मुसलमानों में ये शरीयत के तरह से चलता था। तो ये शरीयत में जो उलेमा वगैरह हो गए या शास्त्राज के जो हमारे प्रतिनिधि जो शास्त्री वगैरह हो गए, ये सब लोग ना आ, मदद किया करते थे। तो इसने वारन हेस्टिंग्स ने पूरी जुडिशल व्यवस्था को दो पार्ट में डिवाइड कर दिया, ठीक है। एक दीवानी हो गया और एक हमारा आ, ये क्राइम वाला, जिसको हम लोग ये जैसे तुम्हारा ये डिस्ट्रिक्ट कोर्ट एंड जो सेशन कोर्ट हमारा होता है वर्तमान में, एक क्राइम के लिए हो गया, एक टैक्स रेवेन्यू वगैरह का जो या ज़मीन वगैरह विवादों का हमारा सॉल्व करने का काम करता है। So the two court of the वकील, ये अपील वाइज है ना, सदर दीवानी अदालत है ना, सदर दीवानी अदालत एंड सदर निजामत अदालत वेयर सेटअप है ना। एक हमारा दीवानी हो गया, एक तुम्हारा निजामत हो गया। तो दीवानी वही हो गया जो सिविल मामले को देखता था, और जो क्राइम से रिलेटेड हमारे मामले होते थे उसमें निजामत अदालत हमारा कहा जाता था। और digest of the Hindu and Muslim laws of the compile to the guild of the जजेस है ना, उसके लिए जजों के समूह का हमारा गठन किया गया था, जिसको जूरी वगैरह भी कहा जाता है। जूरी ऐसे वकीलों के समूह को भी कहा जाता है, लेकिन न्याय की जो जानकारी रखने वाले लोग होते हैं उनको भी हम लोग जूरी मेंबर कहते हैं, और यूनियन को हम लोग जूरी कहते हैं, ऐसे इसको गिल्ड भी कहा जाता है। So in 1774 the Supreme Court was establish at the Calcutta है ना, to try the servant of the company. Naveen Kumar, high caste Brahman, was sentenced to the death by the Supreme Court under British law, and the Indians uh, greatly uh, resented against it uh, in 1781, and it was decided that the English laws would be applicable to the Englishman in India and not in the by the Indians. उसमें इसका विरोध किया गया कि जो इसके तरीके हैं न्याय करने के, जो तरीके हमारे होते हैं ये कहीं ना कहीं गलत है और ऐसा हमारा नहीं होना चाहिए, क्योंकि भारतीय लोगों को ज़्यादा पनिशमेंट उससे मिलने का हमारा चांसेस बढ़ गया था, क्योंकि वो उसका तो लक्ष्य ही था ज़्यादा से ज़्यादा एक्सप्लॉइट करना, डिवाइड करना और वहाँ पर शासन करना। So in 1865 the Sadar Diwan and the Sadar Nizamat Adalat were abolished and high courts were established at Calcutta, Madras and Mumbai. इस तरीके से जो सदर दीवानी और सदर निजामत जो था ना, इसका मर्जर कर दिया गया हमारा, और इसके जगह पर एक वेल स्टेबल हाई कोर्ट का फॉर्मेशन हमारा किया गया, जो तीन जगहों पर काम हमारा करने लगा। ये दौर था हमारा 1857 का।
है ना, जहाँ पर कोलकाता, मद्रास और मुंबई तीन जगहों पर इसकी एस्टेब्लिशमेंट हमारी की गई। कानून के जो हमारे तरीके थे, जो कानून जो हमारा रूल करता था, किस प्रकार से रूल करता था, कौन-कौन से ऐसे हमारे एक्ट थे, क्या क्या रोल कर, प्ले करते थे, उसको मैं एक एक करके डील कर दे रहा हूँ। इसमें दे रखा by British English the rule of the law in India which mean that all people were equal before the law. ये लोग का कहना था कि कानून के समक्ष में सभी लोग समान हैं, तो संविधान में तो वही होता भी है कि सबके लिए एक समान कानून की हमारी व्यवस्था की गई है। And all distinctions based on the caste and religion were done away with and however the British judicial system had the following characteristic features. जिसमें पहला था कि enacted law replaced customary law, जिसमें शरीयत और जो शास्त्रार्थ की जो बातें की गई थी। पहले हमारे देश जो था ना उतना ज़्यादा जागरूक नहीं था। हालाँकि वर्तमान दौर में भी तुम देखोगे कि जो नए बदलाव आ रहे हैं उसको एक्सेप्ट करने में लोगों को बहुत ज़्यादा परेशानी हो रही है। तो पहले जो ये शास्त्रार्थ एंड जो शरीयत का कॉम्प्लेक्स बहुत ज़्यादा था हमारे सोसाइटी में, और तुम कह सकते हो कि ये हेट्रोजीनियस सोसाइटी में एक हमारा कल्चरल कॉम्प्लेक्स था जो इसको एक्सेप्ट करने के लिए तैयार लोग नहीं हो रहे थे हमारे, ठीक है। वो कुछ ना कुछ नैरोनेस था, दिमाग की एक संकीर्ण मानसिकता जिसको कहा जाता है हमारा, या उसको समझने में उनको परेशानी होती थी या उसको अडॉप्ट करने में परेशानी होती थी। तो ये जो ब्रिटिश लॉ आया, एडमिनिस्ट्रेशन जो आया हमारा कानून, इसमें ये रिप्लेस कर दिया कस्टमरी लॉ के ऊपर में। जो तार्किक लॉ है वही चलेगा और उसमें कस्टमरी यानी कि प्रथात्मक जो हमारी कानून थे उसको समाप्त कर दिया गया। नेक्स्ट करा कि judicial uniformity formality was established with the codification of the law that applied at both the ruler and the rule. इसमें कह रहा है कि जो न्याय की पूरी प्रक्रिया है, शासन करने वाले और जिनके लिए शासन किया जा रहा है, जिन पर शासन किया जा रहा है, वो सबके लिए हमारा समान रूप से काम करेगा। Litigation, that is the process of the lawsuits, become very expensive and hence became out of the reach of the poor. हालांकि इसमें दे रहा है कि पूरी न्यायिक व्यवस्था जो थी हमारी या कानून की जो बनाने करने की पूरी प्रक्रिया थी, ये काफ़ी महंगा प्रक्रिया होने के कारण में पुअर मैसेज यानी कि जो गरीब लोगों का समूह और जो दल था उनके पहुंच से हमारा बाहर। आज भी वर्तमान दौर में तुम देखोगे पुलिस एफ आई आर करने जाओ और फिर इसके बाद में कोर्ट ट्रायल में जाओ, दस साल पंद्रह साल बीस साल तक कोर्ट में अपना केस लड़ो, ये सब जो पूरी व्यवस्था इतनी उबाऊ और खर्चीला है कि आम आदमी वहाँ तक पहुँच ही नहीं पाएगा और वो कोर्ट वगैरह की फी नहीं। तो ये व्यवस्था जो थी काफ़ी मतलब लेंदी एंड कॉम्प्लेक्स था हमारे भारतीय सोसाइटी के लिए भी, जो ब्रिटिशों के द्वारा हमारा स्टेबल किया गया था।
तो ये कहीं ना कहीं डिमेरिट्स के तौर पर इसको तुम देख सकते हो। So next, although the judicial system professed equality before the law and the Europeans were tried in special courts by the British जजेस। दे रहा है कि जुडिशियल सिस्टम जो था हमारा आ, ये, ये समानता की बातें करता था, कानून के समक्ष सब समान है, but European were tried in special courts by the British जजेस। बट जो यूरोपियन जो लोग थे उनके ऊपर में कानून और व्यवस्था को जो मॉनिटरिंग होती थी, एनालिसिस होता था, उसके लिए ब्रिटिश जजेस का हमारी नियुक्ति की जाती जो कम से कम सज़ा मुकर्रर कर सकें। So, a special court by the British judges. So, on a striking features of the British administration in India was that the British followed a, a deliberate policy to ex- uh, excluding Indian from all high posts of the civil service, army, police and judiciary. ये दिखा रहा है कि कहीं ना कहीं एक डेलिब्रेशन था। डेलिब्रेशन मतलब होता है जानबूझ करके नॉमिंगली किसी को परेशान करना या उसको इन्फीरियर शो करना, दिखाना। ये एक मोनोपोली थी हमारी ब्रिटिश एडमिनिस्ट्रेशन, जो हमारी ब्रिटिश प्रशासनिक व्यवस्था थी उसका, ताकि कोई बड़ा पद जो था हमारा सिविल सर्विसेज में और आर्मी, पुलिस एंड जुडिशरी में किसी को नहीं मिलता था हमारा। So it was clear that the British did not trust and ability, integrity and honesty of the Indians. ये दे रहा है कि कहीं ना कहीं ये पॉलिसी बताती है, ये स्पष्ट तौर पर क्लियर है, क्लियर था कि ब्रिटिश जो लोग थे उनको भारतीयों की योग्यता, एबिलिटी पर, उसकी इंटीग्रिटी पर और उसकी ईमानदारी पर कहीं ना कहीं शक था। So they felt he would be a much easier to consolidate the British rule in India with the help of the British officials who understood their system better. उनको ऐसा लगता था कि हमारे अपने लोग ही जो हैं अच्छी प्रशासनिक समझ रखते हैं और हमारे कार्यों में मदद कर सकते थे। वो कहते हैं ना, एक कहावत है, चोर के दाढ़ी में तिनका। अगर तुमको लोगों के ऊपर में बहुत ज़्यादा बिलीव नहीं हो रहा है, इसका मतलब है कि कहीं ना कहीं दिमाग तुम्हारा ही वो चोर वाला है, है ना। नहीं तो जब सिस्टम को आपने जनरेट किया है, लोगों को, अपने कर्मचारियों की जब तुम्हारी नियुक्ति पड़ती है, तो ऐसा क्या होता है कि सब अपने घर के ही लोगों को तुम अपॉइंट करोगे या ऐसी व्यवस्था को तुम बहाल करने का प्रयास करोगे जहाँ पर ब्रिटिश ही केवल वहाँ पर इंटरटेन करेंगे चीज़ों को और, और लोग नहीं कर सकते हैं। तो ये कहीं ना कहीं एक बहुत बड़ा असंतोष भी बनकर का हमारा जो एग्रीवॉल्ट की सिचुएशन को क्रिएट करने के लिए हमारा काफ़ी था। So British Parliament thus uh, passed various law and exercised control over India and administration through the Board of the Control of India and the Governor General with the Council of Members set up and elaborate administrative structures with the help of the civil services, army, police and judiciary. ये सब चीज़ों को मॉनिटर करने के लिए हमारे बोर्ड ऑफ कंट्रोल भारत में स्टेबल किया गया और यही प्रक्रिया आगे बढ़ करके लार्ड जो गवर्नर जनरल हमारे होते थे उनके जगह पर वायसराय की नियुक्ति वगैरह हमारे होने लगी। So British established the rule of the law, but the European and the Indians were never regarded as equal before law. दे रहा है कि ये ज़रूर है कि रूल ऑफ लॉ, कानून का राज स्थापित करने का प्रयास ब्रिटिशों के द्वारा किया गया, लेकिन there are European and Indians were not regarded as equal before law, लेकिन कानून के समक्ष इक्वली ट्रीट हमारा नहीं किया जाता था यूरोपियन और भारतीयों को समान रूप से। So finally as the law were conferred to the government began to run according to the written laws instead of the whim of the rulers. इस तरीके से धीरे धीरे करके लिखित में सब कानून और व्यवस्था हमारी बहाल होने लगी और कहीं ना कहीं ये जो व्यवस्था थी आंशिक तौर पर ही भारतीय जनमानस के लिए हमारा उपयोगी साबित साबित हुआ और रेस्ट जो उसमें असंतोष की स्थिति हमारी बनी रही। नतीजा ये हुआ कि time to time consecutively you can say about this administrative system is uh, playing uh, not a efficient role in the Indian society और वो सूटेबल भी हमारा नहीं रहा। और बाद में धीरे धीरे इसके मॉडिफिकेशन करके हम लोगों ने इसमें बहुत बड़े बदलाव लाए और आज वर्तमान में जो संवैधानिक विकास में ज़रूर है कि ब्रिटिशों का योगदान रहा था, लेकिन आज का हमारा अपना जो संविधान है देश के नागरिकों के उम्मीदों पर खरा उतरता है, उसके आकांक्षाओं को पूरा करने का हमारा प्रयास करता है। तो इस तरीके से ये चैप्टर जो है हम लोग का समाप्त हो गया है। आप लोग इसमें आगे जो <coughs> ऑब्जेक्टिव है इस बुक में बना लेना है, इसका फेयर कर लेना है और नेक्स्ट जब हम अगले क्लास में मिलेंगे तो हम लोग ज्योग्राफी में कुछ ऐसे पार्टिकुलर चैप्टर को पढ़ने और समझने का प्रयास हम लोग करेंगे। ठीक है बाबू, तो अभी इस भेजे हुए वीडियो क्लिप को आप देखें समझें। यदि कोई कोई समस्या आती है then obviously you can ask any questions, any doubt, है ना, चूँकि मैं क्लास में जो टाइमिंग है उसमें मैं उपलब्ध रहूँगा आपकी मदद करने के लिए। सो बेहिचक यदि किसी बच्चे को कोई प्रॉब्लम आता है then you are most welcome बाबू। ठीक है, चलो तो अभी आप अपने काम में लग जाइए और कहीं समस्या आती है तो आप हमसे बात कर सकते हैं। ओके।